अस्सलाम दोस्तों, लास्ट टाइम हमने बात किया था hardware और software का। आज जो है हम इनके कुछ डिफरेंसेस पढ़ेंगे और कुछ ऐसे डिफरेंसेस जिसमें आ, समझ के पढ़ना पड़ता है, बहुत ही आसान है और इसको थोड़ा सा समझिएगा तो आपको इजीली समझ आ जाएंगे। अब उसके बाद जो है यहाँ पे software और hardware है। इसमें hardware में क्या होता है कि hardware can not perform any task without software. Hardware जो है कभी परफॉर्म नहीं करता इसमें software के बिना, और software can not execute without hardware. Software भी जो है hardware के बिना परफॉर्म नहीं कर सकता। और इसके बाद जो है टेंजिबल है, hardware is tangible as hardware is as physical electronic device that can be touched. अब इसकी मैं सिंपल एक मिसाल दूं कि ये ये बोल रहा है कि आपके पास जो है hardware वो चीज़ है जिसमें जान हो, जिसमें जो है जान हो, और वो क्या कहते हैं कि उसमें उसमें इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जिसको हम टच कर सकते हैं। और इसके बाद जो है software is intangible as as we can see and also use the software but can not touch them. ये इसकी सिंपल मैं एग्जांपल दूं तो software और hardware इसमें ये बोल रहा है कि hardware जो है जान है और software एक रूह है, मतलब इसको hardware को हम टच कर सकते हैं और software को हम टच नहीं कर सकते। अब उसके बाद जो है रिप्लेसमेंट की बात करें तो यहाँ पे जो hardware डैमेज, जब hardware डैमेज हो डैमेज होता है तो उसको हम रिप्लेस कर सकते हैं, मतलब रिप्लेस करना पड़ेगा हमें, एक नया ले लेके आना पड़ेगा, replace with a new one. तो अब उसके बाद जो है software, software क्या है कि software is damage, जब software डैमेज होता है तो उसकी जो है बैकअप कॉपी हो जाती है और इसको री इंस्टॉल भी कर सकते हैं। अब उसके बाद जो है यहाँ पे virus, hardware is not affected by computer virus. Hardware में जो है कोई वायरस वगैरह नहीं लगता। हाँ ये बात है कि इस पर जंग वगैरह लग जाते हैं क्योंकि कंपोनेंट्स हैं। और software is affected by computer virus, computer में जो है वायरस जहाँ पे लगते हैं वो है software, software में वायरसेस उसमें अफेक्टेड कर सकते हैं। अब उसके बाद जो है टाइप्स की बात करें तो hardware में it has four main categories, input device, output device, storage और इंटरनल कंपोनेंट्स। इनपुट, आउटपुट और स्टोरेज, इनपुट और आउटपुट के हवाले से हमने पहले बात किया था और इंटरनल और कंपोनेंट के बारे में, इसमें इंटरनल के बारे में भी मैंने पहले बात किया था। और इसके बारे में कि इंटरनल कंपोनेंट्स वो जो कंप्यूटर जो सीपीयू के अंदर हैं वो इंटरनल कंपोनेंट हैं। अब उसके बाद जो है hardware, हार्ड उसमें software, software में it is mainly divided into system software and application software. Software को दो जगह पे इसने तकसीम किया है कि system software है और एक एप्लीकेशन software है। तो ये था हमारा जो है डिफरेंसेस hardware और software की। यहाँ पे जो है इनको सही से देख लीजिएगा और बहुत ही आसान है। अब मैं अगर इन दोनों की बात करूँ तो यहाँ पे आपके पास जो है मैं एक स्क्रीन बना दिया और इसके बाद जो है ये आपके पास जो है एलसीडी हो गया और यहाँ पे जो है आपके पास सीपीयू हो गया। अब सीपीयू में यहाँ पे क्या है कि आपके पास जो है ये सीपीयू है। अब इसके अंदर जो है क्या है माई कंप्यूटर है और उसके बाद जो है आपके पास एम एस वर्ड है, एम एस वर्ड है, इसी तरह जो है एक्सेल भी है, एक्सेल है, पावर पॉइंट है और सेम इसी तरह गूगल भी है। तो इस तरह जो है जितने भी चीज़ें हैं, सेम इसी तरह यहाँ पे आपके पास जो है माउस भी लगते हैं और इसके साथ जो है एक कीबोर्ड भी लगता है। अब जो सीपीयू के अंदर जितने भी चीज़ें हैं, जितने भी कंपोनेंट्स हैं, कंपोनेंट्स हैं, जो पुर्जे हैं और ये माउस है, कीबोर्ड है, सीपीयू है, ये जितने भी चीज़ें हैं ये आपके पास क्या कहलाएगा कि hardware हैं। और आपके पास जो है ये जो एम एस वर्ड है, एम एस वर्ड है, एक्सेल है, गूगल है, इनको हम छू नहीं सकते हैं जो अंदर हैं। यहाँ पे अगर टच करें तो वो हम स्क्रीन को छू रहे हैं, लेकिन सॉफ्टवेयर्स को हम छू नहीं सकते हैं। ये क्या कहलाएगा हमारे पास जो है software कहलाएगा, ये software है। सेम इसी तरह हमारे पास जो है system software और एप्लीकेशन software नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको समझाऊंगा डिटेल से। तो उम्मीद करता हूँ कि यह आपको समझ आ गया होगा और आज के लिए इतना ही है। अल्लाह हाफिज़।